This is Professor M H और आज के इस वीडियो में will start with advance cost accounting strategic cost management chapter है, जिसके अंदर आएगा Inflation Costing. जनवरी 2019 के अंदर हम लोग ने देखा था कि एक रिवाइज Balance Sheet बनाने के लिए आई थी 15 मार्क्स के लिए। तो ये Inflation Costing का question आया था, इसको कैसे SOLVE करना है वो देखना है। लॉजिक भी बताऊंगा कि क्यों Inflation से मतलब कॉस्टिंग के ऊपर इफेक्ट आता है, राइट। तो will start with the question और उसी के दौरान मैं आपको उसका एक्सप्लेनेशन दूंगा। तो question है, summary Balance Sheet of ABC company given below. एक Balance Sheet दिया है जिसके अंदर करंट डेट है, लॉन्ग टर्म डेट है, ओनर इक्विटी है मतलब equity share capital, cash and account receivable है, plant and machinery net of depreciation है। फिर कुछ इन्फॉर्मेशन दिया है, the current price index is 280, plant and machinery and long term debts are when in price index has 180। फिर बोला है revise the summary Balance Sheet to restate all the assets and equity in the form term of current rupee and how you will treat the monetary gain और लॉस if any. तो question क्या बोलना चाह रहा है और ये टॉपिक क्या बोलना चाह रहा है, एकदम सिंपल टॉपिक है। Inflation Costing का मतलब होता है कि आपने कोई चीज़ खरीदी, उसका कॉस्ट 2010 के अंदर कितना था और वही चीज़ अब 2023 चालू है तो उसमें इसका कॉस्ट क्या है। तो महंगाई बढ़ी है तभी तो उसका प्राइस अप हुआ है ना। तो Inflation मतलब महंगाई होती है, तो Inflation की वजह से कॉस्ट के ऊपर क्या इफेक्ट आया, that is called Inflation Costing. आ रही है बात समझ में? तो Inflation Costing यही बोलता है। तो एग्जाम्पल के तौर पे जैसे यहाँ पे प्लांट एंड मशीनरी दिया है, कितना दिया है, 14 लाख दिया है। अब कुछ मत समझो, सिर्फ ये समझो कि प्लांट एंड मशीनरी को 2010 में अगर हमने खरीदा था 14 लाख में खरीदा था, तो अब 2023 में भी क्या 14 लाख की मिलेगी वो? नहीं ना, भाव बढ़ के मिलेगा। तो वो जो इंक्रीज्ड अमाउंट है वो क्यों हुआ है? Because of Inflation हुआ है। तो Inflation Costing यही बताता है कि कॉस्ट के अंदर महंगाई की वजह से क्या इफेक्ट है वो फाइंड आउट करना। आई बात समझ में? तो Inflation Costing में यही होता है कि एक हिस्टोरिकल कॉस्ट होता है। हिस्टोरिकल कॉस्ट मतलब जो ओरिजिनल कॉस्ट होता है वो उसको Inflation के हिसाब से एडजस्ट करते हैं। तो Inflation के हिसाब से अगर एडजस्ट करना है तो कोई फ्रैक्शन होगा, कोई नंबर्स होंगे, तो वो नंबर्स को हम लोग इंडेक्स नंबर बोलते हैं। जैसे हम लोग ने अगर आपको याद होगा टीवाई में कैपिटल गेन किया था तो सेम प्राइस इंडेक्स होता है, उसको सीआईआई बोलते हैं, यहाँ पे करंट प्राइस इंडेक्स है। तो करंट प्राइस इंडेक्स का मतलब है अभी का करंट का जो रेट है, और ये प्राइस इंडेक्स एक्वायर्ड जब इसको परचेज किया था तब। तो इस question में सिर्फ दो का ही प्राइस इंडेक्स दिया है, करंट प्राइस इंडेक्स 280 है and plant and equipment and long term debt का 180 है। मतलब लॉन्ग टर्म डेट ये रहा और प्लांट एंड इक्विपमेंट इतना, तो इन दोनों का रेट चेंज होगा। तो कैसे हम बन, बनाएंगे Balance Sheet और कैसे उसका मॉनेटरी गेन होगा, let's see. तो क्या करने का, सबसे पहले सबसे पहले आपको जाना है Balance Sheet को लिख लेना है जो ओरिजिनल है। तो ये डेबिट साइड में, लायबिलिटी साइड में आपने ये लिखा होगा, फिर एसेट साइड में आपने ये लिखा होगा, बस यही है। इसको हम लोग हिस्टोरिकल कॉस्ट बोलते हैं, इसका टोटल है इतना। फिर हम लोग लिखेंगे रिवाइज्ड अमाउंट, दूसरा आएगा रिवाइज्ड अमाउंट। अब ये रिवाइज अमाउंट कैसे निकलेगा, तो उसके लिए हम लोग यूज़ करेंगे क्या, कन्वर्जन फैक्टर। कन्वर्जन फैक्टर का फॉर्मूला मैंने यहाँ पे लिखा है, current index divide by past index. अब जिसके बारे में दिया है तो ये दो के बारे में ही प्राइस इंडेक्स दिया है, मतलब एक्वायर्ड वाला, करंट वाला पास्ट है, तो उसी का रेट चेंज होगा, उसी का अमाउंट चेंज होगा, बाकी का कुछ नहीं होगा। क्योंकि यहाँ पे दिया है ना plant and equipment and long term debts का जब एक्वायर किया तो Inflation कितना था, 180 था। अब ये 180 रुपीज़ नहीं है, ये इन्होंने एक नंबर डिनोट किया है, ये गवर्नमेंट की तरफ से कि भाई 280 अभी Inflation है, अभी 180 है, लाइकवाइज। तो इसीलिए इन दोनों का रेट चेंज होने वाला, बाकी का कुछ रेट चेंज नहीं होगा। ओके, तो कैसे ये फॉर्मूला क्यों बना, current index divide by price index. तो क्या करने का, जो अमाउंट को करना है, जैसे हम लोग को प्लांट एंड इक्विपमेंट को करना है, बराबर है, प्लांट एंड इक्विपमेंट कितना है, 14 लाख है, ठीक है। तो आज का रेट क्या चल रहा है, 280 चल रहा है, तो उसको क्या करने का, मल्टीप्लाई करने का 280, बराबर है। तो आज के वैल्यू में कन्वर्ट हो जाएगा, लेकिन ये तो पूरा वैल्यू पास्ट का है ना, तो डिवाइड बाय क्या कर देने का, पास्ट से। तो डिवाइड बाय पास्ट कितना आएगा, तो उसकी वैल्यू हो जाएगी इक्कीस lakh seventy seven seven hundred and seventy seven. आ रही है बात समझ में? तो इसी हिसाब से तो ये दो पे इफेक्ट आएगा, एक ये वाला, इसको येलो कर देता हूँ, और एक ये वाला, ठीक है। तो सबका हम लोग पहले क्या निकालेंगे, कन्वर्जन फैक्टर। कन्वर्जन फैक्टर देखो दोनों में, पहले वाले का कन्वर्जन फैक्टर क्या आएगा, 280 डिवाइड बाय 280, क्योंकि इसका कोई अलग से रेट नहीं दिया है, इसीलिए करंट इंडेक्स भी वही होगा, पास्ट इंडेक्स भी वही होगा, 280 डिवाइड बाय 280। इसका चेंज हो जाएगा, इसका आएगा 280 डिवाइड बाय 180, इसका आएगा 280 डिवाइड बाय 280, क्योंकि इसके बारे में डिटेल नहीं दिया है, इसका दिया था इसलिए 180 लिया है। फिर इसका हम लोग लेंगे इसका भी आएगा 280 डिवाइड बाय 280 और इसका आएगा 280 डिवाइड बाय 180। आ रही है बात समझ में? अब क्या करने का, इसी से इसको मल्टीप्लाई करने का। कैसे? 6 लाख इंटू 280 डिवाइड बाय 280, देखो यहाँ किया है तो 6 लाख इंटू किया है ना, बी टू मतलब ये वाला 6 लाख इंटू 280 डिवाइड बाय 280, तो आंसर आएगा ये। सेम वे में यहाँ पे आएगा तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, 10 लाख इंटू 280 डिवाइड बाय 180, तो अमाउंट आ जाएगा पंद्रह हज़ार फाइव फाइव, पंद्रह लाख fifty five thousand five hundred and fifty six. ठीक है, फ्रैक्शन में नंबर आएगा तो उसको राउंड फिगर कर लेने का। 11 लाख का सेम अमाउंट रहने वाला है क्योंकि 280 बाई 280 डिवाइड बाय हो जाएगा तो ए वन ही आने वाला है। यहाँ पे भी 13 लाख है तो सेम अमाउंट रहने वाला है 13 लाख। यहाँ पे चेंज होगा तो यहाँ पे आ जाएगा इक्कीस लाख seventy seven seven hundred and seventy eight, जैसे यहाँ पे आया था। अब इसको टोटल कर लेना है तो इसका टोटल कितना होता है, इसका टोटल अलग जाएगा 34 कितना दिया है, thirty two lakh fifty five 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 six, thirty two lakh fifty five thousand five hundred and fifty six. और इसका टोटल कितना होता है, thirty four lakh seven seven seventy seven thousand seven hundred and seventy eight. ठीक है, अब दोनों में डिफरेंस आएगा, इधर पे भी डिफरेंस आ रहा है, इधर पे भी डिफरेंस आ रहा है। यहाँ 34 है, ये बड़ा है, तो इसमें से अगर आप, अ, वो करेंगे अमाउंट तो आपको मिलेगा ट्रिपल टू, क्योंकि अगर आपने इस अमाउंट के अंदर से अगर ये तीनों अमाउंट माइनस किया जिसका टोटल आता है thirty two lakh fifty five thousand five hundred and fifty five, तो आपको आंसर मिलेगा five, uh, six time two, two lakh twenty two thousand two hundred and twenty two. इसको हम लोग लिखेंगे मॉनेटरी गेन्स। बस ये 15 मार्क के लिए आया था, इसी को हम लोग कन्वर्ट करते हैं। 15 मार्क के लिए अगर आएगा तो इज़ वेरी सिंपल। समझ में आया? इस चैप्टर का नाम है Inflation Costing. उसके अंदर क्या किया गया है, जो भी अमाउंट का रेट दिया होता उसको सिर्फ मल्टीप्लाई और डिवाइड करना है। लेकिन मल्टीप्लाई बाय डिवाइड कैसे करने का, मल्टीप्लाई बाय करंट। कैसे याद रखने का, करंट है तो आज के तौर पे मल्टीप्लाई करो, डिवाइड जो भी उनका पुराना रहेगा ना तो डिवाइड बाय वो करने का। आई बात समझ में? करंट ईयर का है, multiply by current year divide by past, multiply by current year divide by past. आई बात समझ में? तो यही था 15 मार्क के लिए, बहुत सिंपल था। ये आप एक बार गो थ्रू करेंगे तो पूरा समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो जस्ट गो थ्रू इट। कोई डाउट आएगा तो please comment and please like and subscribe for more videos. Thank you.